मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास।
हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल study ITI skills के एक और नए video में। आज के video में हम cylinder liner की स्टडी करने वाले हैं और आज के video में हम जानेंगे cylinder liner का परिचय, सिलेंडर लाइनर के गुण, cylinder liner का मटेरियल, cylinder liner के प्रकार, cylinder liner का कंस्ट्रक्शन एवं वेट लाइनर तथा ड्राई लाइनर के अंतर के बारे में। तो आप इस video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं।
मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास।
यह सिलेंड्रिकल भाग cylinder liner कहलाता है। इसे सिलेंडर ब्लॉक के बोर में फिट किया जाता है। पहले जब इंजनों में लाइनर का प्रयोग नहीं होता था, उस समय सिलेंडर के घिस जाने पर पूरा सिलेंडर ब्लॉक ही चेंज करना पड़ता था, जो कि बहुत महंगा होता था। इसलिए सिलेंडर ब्लॉक में cylinder liner का प्रयोग किया जाता है ताकि आवश्यकता होने पर जब लाइनर घिस जाए तो उसके स्थान पर नया लाइनर प्रयोग किया जा सके। cylinder liner को स्लीव भी कहा जाता है। आइए अब जानते हैं कि cylinder liner में कौन कौन से गुण होना चाहिए। यह हल्का एवं मजबूत होना चाहिए। यह सरलता से घिसना नहीं चाहिए। यह उच्च ताप को सहन करने वाला होना चाहिए एवं गर्मी पाकर फैलना नहीं चाहिए। इसे जंगरोधी होना चाहिए। यह स्मूथ होना चाहिए एवं इसकी कीमत भी कम होना चाहिए। आइए जानते हैं cylinder liner की धातु के बारे में। cylinder liner मुख्यतः कास्ट आयरन एवं एल्यूमिनियम अलॉय के बनाए जाते हैं। इनके अंदर क्रोमियम की परत भी चढ़ाई जाती है, जिससे ये कम घिसते हैं। आइए जानते हैं cylinder liner के प्रकारों के बारे में। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आइए अब चलते हैं cylinder liner के प्रकारों की तरफ। cylinder liner प्रायः दो प्रकार के होते हैं, ड्राई लाइनर एवं वेट लाइनर। ड्राई लाइनर का संबंध सीधे वाटर जैकेट से नहीं होता, जिसके कारण इन्हें ड्राई लाइनर या सूखे लाइनर कहा जाता है। वेट लाइनर का संबंध सीधे वाटर जैकेट से रहता है, जिससे ये हमेशा पानी के संपर्क में रहते हैं, इसलिए इन्हें वेट लाइनर या गीले लाइनर कहा जाता है।
पानी के लगातार संपर्क में होने के कारण इनकी बाहरी सतह पर जंग भी लग जाती है। आइए इन लाइनर्स के बारे में थोड़ा और जानते हैं। ड्राई लाइनर्स पानी के सीधे संपर्क में नहीं होते, इसलिए इनमें जंग नहीं लगती, जबकि वेट लाइनर पानी के सीधे संपर्क में होते हैं, जिसके कारण इनमें जंग लग जाती है। वेट लाइनर ड्राई लाइनर से मोटे होते हैं। ड्राई लाइनर की मोटाई 1.5 मिलीमीटर से 3 मिलीमीटर तक होती है, जबकि वेट लाइनर की मोटाई 3 मिलीमीटर से लेके 5 मिलीमीटर तक होती है। सूखे लाइनर्स पानी के सीधे संपर्क में नहीं होते, इसलिए इनके केवल एक ही सिरे पर फ्लेंज बनी होती है, जबकि वेट लाइनर पानी के सीधे संपर्क में होते हैं, इसलिए पानी के लीकेज को रोकने के लिए इसके दोनों सिरों पर फ्लेंज बनाई जाती है। इसके साथ ही पानी के लीकेज को रोकने के लिए वेट लाइनर की बाहरी सतह पर रबर के रिंग लगाए जाते हैं। इन रिंगों की संख्या 1 से लेकर 3 तक हो सकती है। सूखे लाइनर में इस प्रकार के रिंगों की आवश्यकता नहीं होती। पानी के लीकेज को रोकने के लिए वेट लाइनर में फ्लेंज के साथ पैकिंग लगानी पड़ती है, जबकि ड्राई लाइनर में पैकिंग लगाने की आवश्यकता नहीं होती। वेट लाइनर को फिट करते समय cylinder bore में से पुराने लाइनर को पूरी तरह निकालना आवश्यक होता है, क्योंकि अगर बोर में पुराना लाइनर लगा रहेगा तो नया लाइनर पानी के संपर्क में नहीं आ पाएगा, जबकि ड्राई लाइनर में पुराने लाइनर को निकालना आवश्यक नहीं होता। cylinder bore में पुनः रीबोरिंग करके भी नए लाइनर को फिट किया जा सकता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी cylinder liner के बारे में। नेक्स्ट video में हम सिलेंडर बोर बियर की स्टडी करेंगे। आपको यह video कैसा लगा यह कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद।